नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं रीनू। महाकाल की नगरी में खली, जी हाँ बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, चौंकिए मत, ये बात बिल्कुल सच है लेकिन थोड़ी सी अलग है। इस वक्त महाकाल की नगरी में एक अनोखे भक्त से आपको हम मिलवाने जा रहे हैं जिसकी चर्चाएं दूर दूर तक देखी जा रही हैं। ये एक अनोखा भक्त है जो कि baba mahakal के रक्षा में तैनात किया गया है, सुरक्षा में तैनात किया गया है। और ये खली कोई ऐसा वैसा खली नहीं है, बल्कि वो खली है जो कि पुलिस की डॉग स्क्वाड टीम में भर्ती है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। ये दरअसल एक डॉग है जो कि baba mahakal के सुरक्षा में तैनात किया गया है। और ये चर्चाओं में क्यों है ये भी हम आपको बता दें। दरअसल ये खली इस वक्त sawan somwar चल रहा है और ये sawan somwar के जो सोमवार होते हैं उन दिनों व्रत करता है। अनोखा लगा ना आपको, लेकिन ये बिल्कुल हकीकत है। वैसे तो आपने देखा होगा कि डॉग की जो डाइट होती है उसमें दूध, रोटी, पेडिग्री जिसमें नॉनवेज होता है वो मिला होता है। आम दिनों में खली यही खाता है, लेकिन जब सोमवार होता है तो उस दिन खली सिर्फ और सिर्फ दूध पीता है और baba mahakal के प्रांगण में रहता है। वहां पर जो श्रद्धालु जाते हैं उनकी सुरक्षा में तैनात किया गया है। और सबसे खास बात आपको बता दें कि ये खली शाही सवारी में भी जाता है सुरक्षा में तैनात होने के लिए। अनोखा अंदाज है, कुदरत ने इसको किसी भी संकट को भांपने की एक अद्भुत क्षमता दी है। डॉग स्क्वाड टीम में जब भी शामिल था पहले शाहजहांपुर में, तब भी इसके किस्से दूर दूर तक चर्चित थे। लेकिन अब जब ये उज्जैन पहुंचा है तो उज्जैन जाने के बाद इसने जिस तरीके से baba mahakal के प्रति अपनी श्रद्धा दिखाई है, उसके बाद से लोग इसके दीवाने हो चुके हैं। इसके साथ सेल्फी लेने के लिए, खली के साथ फोटोज लेने के लिए लोग आगे आ रहे हैं और इनकी जो फोटोज हैं ये इस वक्त सोशल मीडिया पर चारों तरफ घूम रही हैं। देखिए, baba mahakal के दर्शन करने के लिए तो दूर दूर से लोग पहुंचते ही हैं और हमने देखा है कि हर वर्ग वहां पर जाता है, लेकिन ये जो अनोखा मामला सामने आया है वाकई में चौंकाने वाला है, क्योंकि खली जो कि एक डॉग है और ये पुलिस डॉग स्क्वाड टीम में शामिल है। अब इसकी भक्ति के जो किस्से हैं वो पूरे प्रदेश में नहीं बल्कि पूरे देश में चर्चित हैं। तो खली को आपने देखा, आप भी मिलिए और देखिए किस तरीके से sawan somwar के इस खास मौके पर खली ने अपनी श्रद्धा पूरी निष्ठा के साथ निभाई है, क्योंकि एक जानवर है और वो हफ्ते के सात दिन होते हैं, छह दिन वो दूध, रोटी और पेडिग्री खाता है, लेकिन एक दिन जिस दिन सोमवार होता है उस दिन वो सिर्फ और सिर्फ दूध पीता है और शाही सवारी के साथ साथ baba mahakal के प्रांगण और वहां पर आ रहे भक्तों की सुरक्षा में तैनात रहता है। फर्ज भी, भक्ति भी, निष्ठा भी और लोगों की सुरक्षा भी। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। आप लगातार खबरों के लिए देखते रहिए News18। नमस्कार।